तो जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल commando academy में। दोस्तों, कई दोस्तों को ये प्रॉब्लम होने वाली है कि documents क्या क्या चाहिएंगे। मेरे को मैंने एक इससे पहले भी ज्वाइनिंग लेटर पे वीडियो बनाया था और ये मेरा ज्वाइनिंग लेटर है कि ज्वाइनिंग लेटर में क्या क्या documents चाहिए, क्योंकि बहुत सारे जो मेरे दोस्त हैं वो बेफालतू के documents के चक्कर में, बनाने के चक्कर में कि सर हमको ये documents लगेंगे कि नहीं लगेंगे, क्या क्या documents लगेंगे, एक बार आप ज़रूर बता देना। क्योंकि बहुत सारे मेरे दोस्त हैं वो बार बार मेरे से यही पूछ रहे हैं कि सर documents क्या लगेंगे। इस पर मैंने एक वीडियो पहले बनाया, लेकिन कुछ लोग बाद में जब नए जुड़े हैं उन्होंने वो वीडियो नहीं। दोस्तों तो आपको क्या क्या documents लगेंगे, क्या क्या नहीं, क्योंकि बहुत सारे मेरे दोस्त हैं वो मेरे को instagram पे या टेलीग्राम मेरा जो ग्रुप है उस पर या कमेंट बॉक्स में बोलते हैं कि मेरे मदर की मीनिंग गलत है, फादर के documents क्या लगेंगे, मैंने मैरिड कर ली, शादी के क्या documents लगेंगे। तो उनके लिए एक बार फिर से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों कौन कौन से आपके documents चाहिएंगे अकॉर्डिंग टू joining letter, आपके कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों ये वीडियो मेरा ज्वाइनिंग लेटर का है कि उसमें पहला पहला क्या क्या documents चाहिए उसके ऊपर दोस्तों। तो देखिए, तो दोस्तों क्या क्या जो सर्टिफिकेट आपको चाहिए उसके, सबसे पहला जो सर्टिफिकेट चाहिए वो आपको है डेट ऑफ बर्थ के लिए जो चाहिए कि आपकी जिससे डेट ऑफ बर्थ क्लियर हो जाए, जिससे आपकी date of birth, date of birth के लिए जैसे वो हो गया, या हाई सेकेंडरी स्कूल का या टेंथ क्लास की जो मार्कशीट है उसके लिए डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट चाहिए आपको कि आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो प्रूफ होनी चाहिए कि क्या है। साथ ही बता दूं दोस्तों, जो लोग नए मेरे से जुड़े हैं या कुछ मेरे दोस्त जो पुराने भी है, वो मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल है FOJI MATHS ACADEMY, जिसमें मैं मैथ और रीजनिंग की क्लास शुरू करने वाला हूँ, तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ और साथ में मेरे चैनल के साथ अटैच भी कर रखा है, तो आप सभी दोस्त उधर भी जुड़ सकते हैं मेरे से। तो दोस्तों जो पहला जो डॉक्यूमेंट होता है वो है डेट ऑफ सर्टिफिकेट, जिसमें आपकी डेट होनी चाहिए, चाहे वो कोई सा भी हो, एक मतलब हाई सेकेंडरी स्कूल का या एजुकेशन जो बोर्ड है उसका, या आपका जो जन्म प्रमाण पत्र है वो सब वैलिड होगा दोस्तों। दूसरा, जिस डिप्लोमा अगर आप चाहो तो ये डिप्लोमा आप जमा करा सकते हो। अगर आप देखो जो भी अगर आपके पास अवेलेबल, if available, अगर आपके पास में कोई भी डिप्लोमा है अवेलेबल और आप जमा कराना चाहते हो तो जमा करा सकते हो दोस्तों, लेकिन ये कोई अनिवार्य नहीं है। लिखा हुआ देखो, degree, diploma, certificate of any other qualification certificate if available, यानी अगर आप कराना चाहो, आपकी इच्छा है, इसमें आपको डिपार्टमेंट नहीं बोलता कि आप जमा करो, अगर आपकी इच्छा है आप कोई भी कराना चाहते हो तो करा सकते हो। इसके अलावा देखो जो ओबीसी, एससी, एसटी इन कैटेगरियों से जो आते हैं वो अपना जो ओबीसी का या एससी एसटी का जो सर्टिफिकेट है वो आपको जमा कराना पड़ेगा दोस्तों। कौन सा इसमें लिखा हुआ है, caste certificate for the central government service issued by the, यानी जो सेंट्रल गवर्नमेंट का आपके पास जो सर्टिफिकेट होता है वो आपको जमा कराना ही कराना होगा, क्योंकि आप उसका आरक्षण लेके भर्ती हो रहे हो दोस्तों, तो इसमें गलती ना करें। जो जो documents मैं बता रहा हूँ इनमें कोई भी non objection certificate, discharge certificate, previous employ, ये जो चौथा नंबर पॉइंट है ये उनके लिए है जो कोई दूसरी जॉब छोड़ के इस जॉब में आ रहे हैं, ये उनके लिए, बाकी के लिए नहीं है। कि अगर अगर कोई दूसरी जॉब छोड़ के इस जॉब में आ रहा है गवर्नमेंट जॉब, तो उसके पास से नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होना चाहिए कि जिस जॉब को आप छोड़ रहे हो वो आप पर कोई भी ऑब्जेक्शन ना करे। इससे अगला पॉइंट, पांचवा पॉइंट है, ये भी उन्हीं के लिए है जिन्होंने जो पहले कोई गवर्नमेंट जॉब करते थे और उन्होंने छोड़ी है। Pre verification for the employee with this order appointment fill up properly and got attested by the authorities as mention in the form. ये केवल उनके लिए तो आपके लिए नहीं है। इससे अगला पॉइंट है, सिक्स नंबर जो पॉइंट है, tenth copies of recent passport size photo, मतलब दस आपके पास में फ़ोटो होनी चाहिए आपकी पासपोर्ट साइज़ की दोस्तों, दस आपकी पासपोर्ट साइज़ की आपके पास में फ़ोटो होनी चाहिए। अभी तक जो डॉक्यूमेंट मांगे ये सभी आपके हैं, इसमें माता पिता का कोई भी documents नहीं है। इससे अगला है passbook and chequebook of the saving account open in State Bank of India. तो दोस्तों इसमें एक चीज़ याद रखना, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, अब कई लोग अभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ओपन कर लेंगे, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। ये मेरा ज्वाइनिंग लेटर है, हमसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट मांगा था, ज़रूरी नहीं कि आपसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ही मांगे, किसी और बैंक का भी बोल सकते हैं। तो अभी ओपन ना करिए, हाँ जिसका ओपन है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर जॉइंट अकाउंट होना चाहिए या सिंगल, तो अभी आपको जॉइंट अकाउंट करने की ज़रूरत नहीं है, आपका सिंगल पर्सनल अकाउंट होना चाहिए दोस्तों। चेकबुक भी होनी चाहिए और एटीएम भी होना चाहिए। एटीएम फैकल्टी देखो इसमें नीचे लिखा हुआ है, in your name with ATM facility draw for the pay allowance, यानी आपको पैसे विड्रॉल करने के लिए आपके पास में एटीएम फैकल्टी भी होनी चाहिए। तो इसमें आपको जॉइंट अकाउंट कराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। कुछ लोग बोल रहे हैं कि हमको सर जॉइंट अकाउंट भी कराने है, नहीं, आपको जॉइंट अकाउंट कराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आपको केवल आपका खुद का अकाउंट होना चाहिए। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में मेरा अकाउंट हमसे डिमांड की थी, ज़रूरी नहीं कि आपसे भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ही डिमांड करें, किसी और बैंक में भी कर सकते हैं। तो जो दोस्त अभी तक ओपन, कुछ लोग मेरे को बोले सर हम स्टेट बैंक में ओपन करा लेंगे, तो अभी नहीं कराना है क्योंकि आपको टाइम दिया जाएगा। और कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं जो आपका ओबीसी जो सर्टिफिकेट है, क्या सर इसकी डेट ख़त्म हो गई है, नया बना लें या नया नहीं बनाएं। तो दोस्तों जब आपका जमा कराया था तो वो भी चल सकता है, और अगर आप नया बनाना चाहो तो नया भी चल सकता है, क्योंकि ओबीसी वाले की कई जगह छः महीने की डेट है, कई जगह बारह महीने की डेट है, तो जिनकी वो डेट है उसके हिसाब से आप चेंज करा सकते हो दोस्तों, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आपके लिए अच्छा है। लेकिन अगर नहीं भी कराओ तो आपने एक बार वहाँ पर जो मेडिकल इंक्वायरी में दिया था वो भी मान्य होगा दोस्तों। इसके अलावा ये अगला जो पॉइंट है, ये sum of four thousand rupees, मतलब चार हज़ार रुपये आपको मेस एडवांस के लिए साथ में लाने। लेकिन अभी इस बार ये ज़्यादा पैसे होंगे, क्योंकि उस जब हमारे समय में थी तो मेस कटिंग कम थी, अब मेस के पैसे बढ़ गए हैं, ज़्यादा पैसे मिलते हैं, इसलिए ये इस बार पाँच हज़ार रुपये हो सकते हैं। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि कम से कम आप, कम से कम आपको अब कम से कम आपको आठ हज़ार रुपये के आसपास लेके आने दोस्तों, सात से आठ हज़ार रुपये आपके पास में, ज़्यादा ही आठ हज़ार के आसपास आप मान लीजिए, आप अपने घर से जब चलते हो तो ये पैसे लेके आने। तो दोस्तों इसमें आपने देख लिया कि कहीं पे भी आपके कोई भी माता पिता के documents नहीं है। अब इससे अगला जो आपका पॉइंट है, light bedding and clothing as per requirement, यानी आपको जितनी लाइट बेडिंग कहने मतलब एक दो दिन नॉर्मल जो बिस्तर होते हैं सोने के लिए, कोई दरी बिछाने के लिए, कंबल ओढ़ने के लिए, जो लाइट बेडिंग जो आपके हिसाब से वो, और पैन कार्ड और आधार कार्ड आपका अनिवार्य है। अब इसमें कहीं पे भी, इसमें कहीं पे भी दोस्तों ऐसा नहीं बताया गया है कि भाई documents किसका लगेगा किसका नहीं लगेगा। कहीं पे भी मतलब आपके माता पिता का कोई भी documents नहीं है, यानी टोटल आपके खुद के हैं। कोई भी डॉक्यूमेंट्स देख लेना, ये आपके खुद के हैं, आपके माता पिता के कोई भी documents नहीं है। जो मेरे से पूछ रहे हैं माता पिता वाले या जो शादीशुदा है मैरिड कपल, उनका कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है। टोटल आपके documents है, जितने भी documents है ये सभी के सभी आपके हैं दोस्तों। तो इसमें आपके माता पिता के या उनके किसी के भी documents नहीं है, तो आपको उनकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि उनके नाम गलत हो गए। अब उनके क्या चाहिए कि उनके चाहिए कि आपको डेट ऑफ बर्थ दोस्तों, डेट ऑफ बर्थ आपके माता पिता की आपको याद होनी चाहिए। इसके अलावा अगर कोई शादीशुदा तो उसको शादी की जो डेट होती है वो, और उनकी अपनी वाइफ की डेट ऑफ बर्थ वो याद होनी चाहिए। इसके अलावा और कोई भी documents उनका नहीं लगेगा। एड्रेस प्रूफ के लिए आपका मूल निवास मान्य होगा, इसमें लिखा हुआ है। एड्रेस प्रूफ के लिए आपको मूल निवास लाना ही लाना है। जो आपका शाद और ओबीसी वाला वो भी ज़रूर लाना है, जो जिस कैटेगरी से बिलोंग करता है उसको उस कैटेगरी का ज़रूर लाना है। बाकी आप tenth copy, passbook, chequebook हो गया, लाइट वीडिंग ये सब हो गया है दोस्तों। आपको मूल निवास के लिए वो लाना है और एक जन्म प्रमाण पत्र। अब मैं एक बार फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ, जन्म प्रमाण पत्र, टेंथ क्लास की मार्कशीट, मूल निवास, ओबीसी सर्टिफिकेट, अगर कोई गवर्नमेंट अप्लाई है दूसरा तो नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट वो वेरीफाइड भी होना चाहिए। आपके tenth recent photo, passport size की फ़ोटो होनी चाहिए। चार हज़ार, इस बार आप आठ हज़ार रुपये मान के चलिए, आपको आठ हज़ार रुपये साथ में लेके आना है। साथ में आपकी लाइट बेडिंग, पर्सनल पेन जो आपका पैन कार्ड है और आधार कार्ड। अब इसमें माता पिता का कोई भी documents नहीं मांगा गया है। तो ये दोस्तों होती है आपके documents. और भी इससे संबंधित आप कौन सी जानकारी जानना चाहते हो तो बहुत सारे मैंने वीडियो बना रखे हैं इसके बारे में, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके देख सकते हो दोस्तों। तो आई थिंक आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे डॉक्यूमेंट से लेके। जय हिंद।